हेलो my YouTube family तो आपका स्वागत है khushi kitchen में। तो आज हम बनाने वाले हैं एकदम टेस्टी और एकदम आसान तरीके से बन जाने वाली खीर की रेसिपी, जो कि सभी को बहुत पसंद होती है। आज मैं आपको खीर की रेसिपी बहुत ही अलग तरीके से तरीके से बनाना बताऊंगी। तो चलिए हम खीर बनाते हैं। तो मैंने यहाँ पे थोड़ा सा चावल ले लिया है, इसको हम पानी से धुल लेंगे। तो यहाँ पर मैंने चावल को धुल के रख दिया है। अब इसको हम ढक के रख देंगे पाँच मिनट के लिए। पाँच मिनट के बाद यहाँ पे हमारे चावल अच्छे से फूल चुके हैं। तो इसे हम मिक्सचर में एक बार खाली पीस लेंगे। दरदरा पीसना है, एकदम महीन नहीं पीसना है। खाली चावल में से दो तीन टुकड़े हो जाए बस। तो यहाँ पर मैंने चावल को पीस लिया है, आप देख सकते हो मैंने चावल को दरदरा पीसा है। मैंने यहाँ पे ड्राई फ्रूट ले लिया है। ड्राई फ्रूट को हम अच्छे से काट लेंगे। तो यहाँ पर मैंने काजू बादाम को काट लिया है। मैंने यहाँ पे आधा लीटर दूध लिया है। दूध को हम अच्छे से गर्म कर देंगे स्लो फ्लेम पे। तो यहाँ पे हमारा दूध गर्म हो चुका है, इसमें उबाल आ चुकी है। इसमें हम डाल देंगे चीनी। आप मीठा अपने हिसाब से डाल सकते हो। मैंने ज़्यादा मीठा नहीं रखा है, मीडियम रखा है, तो मैंने उस हिसाब से चीनी इसमें डाल दी है। इसे दो चार मिनट के लिए पकने देंगे। उसके बाद इसमें हम डाल देंगे इलायची का पाउडर। मैंने इलायची को कूट लिया था, वही हम डाल देंगे। इसके बाद इसे इसमें हम डाल देंगे हमने जो चावल पीसा था वो। तो यहाँ पर मैंने चावल जो पीसा था वो भी डाल दिया है। इसे हम मिक्स कर लेंगे और यहाँ पे हमें मीडियम फ्लेम पे चलाते रहना है इसी तरह से, तो हमारे चावल की खीर बहुत ही अच्छी बनेगी। अगर आप नहीं चलाओगे खीर को तो खीर में गट्ठे होने लगेंगे, खीर अलग-अलग छुट्टी नहीं रहेगी। तो हमको चलाते रहना है मीडियम फ्लेम पे जब तक इसमें उबाल ना आए, तो हमारी खीर बहुत ही अच्छी बनेगी। तो यहाँ पर खीर में उबाल आने लगी है, तो हम गैस की फ्लेम स्लो कर देंगे और इसे चलाते रहेंगे। तो यहाँ पर हमारी खीर एकदम अच्छे से गाढ़ी होनी स्टार्ट हो चुकी है। इसमें हम डाल देंगे ड्राई फ्रूट हमने जो काटा था, और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। उसके बाद हमें स्लो फ्लेम पे ही पकाना है। तो यहाँ पर हमारी खीर एकदम अच्छे से पक रही है और खीर गाढ़ी भी हो चुकी है। हमने चावल पीस के डाला था तो खीर बहुत ही अच्छी बनेगी। तो यहाँ पे मैंने गैस की फ्लेम बंद कर दी है। हमारे चावल भी पक चुके हैं और ये हमारी खीर भी रेडी हो चुकी है। तो आपको आज का मेरा ये वीडियो कैसा लगा, पसंद आया हो तो लाइक शेयर ज़रूर करिए। मेरे चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए। मिलते हैं कोई अच्छे से वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।